नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं NormalDistributionCurve के बारे में। ओके, तो NormalDistributionCurve जो है वो आपका किस यूनिट में आता है, तो UGC NET PAPER -1 में आपका यूनिट नंबर 2 है ResearchAptitude। ओके, तो उसमें जब भी आप डाटा का एनालिसिस करने की बात करते हैं तो उसी में आपका NormalDistributionCurve आता है। और जिन लोगों का पेपर 2 में ResearchMethodology आता है उन लोगों का भी उसी में डाटा एनालिसिस करते वक्त NormalDistributionCurve के बारे में आता है। ओके, तो जो लोग कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, जो लोग Psychology के स्टूडेंट हैं, जो लोग एजुकेशन के स्टूडेंट हैं, उन लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। साथ ही साथ UGC NET PAPER -1 के स्टूडेंट को भी यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, एक बार यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, इसीलिए ये वीडियो को अलग से बना रही हूँ। ओके, तो दोस्तों सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। ओके, आपके साथ साथ उनकी भी हेल्प करते रहो। और इस चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियोस डाले जाते हैं UGC NET PAPER -1 के रिलेटेड तो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं टॉपिक की ओर और देखते हैं क्या है normal distribution, distribution curve. Okay, तो चलिए दोस्तों चलते हैं टॉपिक की ओर, बात करते हैं NormalDistributionCurve जो है उसी को हम बोलते हैं NormalProbabilityCurve और इसी को हम बोलते हैं एनपीसी। तो आप लोगों ने एनपीसी नाम तो सुना ही होगा, है ना। तो एनपीसी का फुल फॉर्म क्या है, NormalProbabilityCurve है। ओके, और इसी को हम बोलते हैं NormalCurve, NormalCurve. तो अगर आपको NormalCurve दिया हो या फिर NormalDistributionCurve दिया हो, नॉर्मल, NormalProbabilityCurve दिया हो, तो इन सभी का मतलब क्या है, एक ही है। ओके, इसके साथ साथ इसे गाशियन कर्व भी कहा जाता है, गाशियन कर्व भी कहा जाता है। अब देखिए गाशियन कर्व इसे क्यों कहा जाता है, तो इसका जो डिस्कवर्ड किया था वो किसने किया था, कार्ल फ्रेडरिच, फ्रेडरिच गास ने किया हुआ था। ओके, गास। तो ये भी आपको याद रखना है कि जो NormalDistributionCurve है उसका डिस्कवर्ड किसने किया था, तो कार्ल फ्रेडरिच गास ने किया था, इसीलिए उसका नाम गाशियन कर्व भी कहा जाता है। ओके, और तीसरा अगर और अगर एक और भी बात नाम आ जाता है तो वो आता है आपका zero skewness, zero skewness. Okay, जीरो स्क्यूनेस अगर आपको बताया जाए तो भी आपका एनपीसी आएगा। अब ये जीरो स्क्यूनेस क्या है वो हम आगे देखेंगे। ओके, चलिए अभी बात करते हैं कि आ, हमें NormalDistributionCurve के बारे में जानने से पहले ये जानना ज़रूरी होता है कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होता क्या है। ओके, जिसे हम प्रसामान्य वितरण कहते हैं हिंदी में। तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन होता है जिसमें क्या होते हैं कि बहुत सारे केसेस जो होते हैं वो स्केल, मापने का मतलब है स्केल के बीच में आते हैं। ओके, और बहुत कम केसेस जो होते हैं वो क्या होते हैं स्केल की ऊपरी छोर पर यानी कि हायर एंड्स पर होते हैं, और बहुत कम केसेस जो होते हैं वो क्या होते हैं कि स्केल के निचले छोर यानी कि लोअर एंड्स पर होते हैं। ओके, उसी को हम बोलते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं जैसे कि आईक्यू। ओके, तो हमें किसी के आईक्यू मान लीजिए हम देखते हैं कि मोस्टली लोगों की आईक्यू कि, किसके बीच होती है, तो हंड्रेड से लेके वन हंड्रेड टेन के बीच में सबके आईक्यू होती है ना, यानी कि आईक्यू लेवल जो होता है मोस्टली लोगों का आईक्यू लेवल कितना होता है, हंड्रेड से वन हंड्रेड टेन के बीच में होता है। ओके, अगर एक सौ तीस प्लस के जो भी आईक्यू वाले होंगे वो कितने होंगे, वो कम होंगे, है ना, वो लोग कम होंगे। तो जो वन, वन थर्टी से ज़्यादा आईक्यू वाले लोग हैं वो कहाँ पर आ जाएंगे, आपके हायर एंड्स की ओर आ जाएंगे। कहाँ पर, हायर एंड्स की ओर। ओके, ज़्यादा ज़्यादा ऊपली छोर यानी कि ज़्यादा की ओर आ जाएंगे, प्लस की ओर। ओके, और यहाँ पर जो आएंगे मान लीजिए कि सत्तर अस्सी जो आईक्यू वाले लोग होते हैं वो भी कैसे होंगे, कम हो गए, है ना, हंड्रेड से कम, हंड्रेड से जो कम आईक्यू वाले होंगे वो तो कम ही लोग होंगे, बहुत ज़्यादा तो होंगे नहीं, है ना। तो वो लोग किस में आ जाएंगे, आपके लोअर, लोअर एंड्स में आ जाएंगे, लोअर एंड्स में। ओके, कम होती है इन लोगों की संख्या। ओके, ज़्यादातर लोगों की संख्या कहाँ पर भी बीचों बीच में आती है, यानी कि हंड्रेड से लेकर वन हंड्रेड टेन के बीच में आ जाती है। ओके, ये हमने एग्जाम्पल लिया जस्ट। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी वितरण को बोलते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। जहाँ पर क्या होता है, बीच में जो भी स्कोर होता है वो बीच में ज़्यादा होता है और दोनों साइड, ये राइट साइड है, ओके, राइट साइड के एंड पर और लेफ्ट साइड के एंड पर कैसा होता है, कम होते हैं उनके स्कोर। ओके, उसी को बोलते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। अब बात करते हैं NormalDistributionCurve किसे बोलेंगे, तो जो भी हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के जो भी आंकड़े हमें मिले हैं उन आंकड़े के आधार पर क्या होता है, एक वक्र बनता है। जिस तरीके से यहाँ पर आप ये पिक देख रहे हैं ना, तो ये इमेज जो दिख रहा है तो वो वक्र जो बनता है वो कर्व बनता है, किसके आधार पर बनता है, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के आंकड़ों के आधार पर। ओके, तो उनके आधार पर जो कर्व बनता है उसी को हम बोलते हैं NormalDistributionCurve. जैसे कि यहाँ पर देखिए, आप देख रहे हैं कि बीच वाला हिस्सा जो है वहाँ पर क्या है, वहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा स्क्वायर आपको देखने को मिलेंगे, जबकि ये जो स्क्वायर जो है वो देखिए नीचे की ओर जा रहा है, यानी कि कम होता जा रहा है ना, ये सब कम होता जा रहा है। जैसे कि यहाँ पर बीच में देखो तो इसका स्क्वायर कैसा है, बढ़ता जा रहा है, है ना। तो ज़्यादातर स्क्वायर हमें कहाँ पर देखने को मिलेंगे, बीचों बीच देखने को मिलेंगे। और साइड की right side and left side की ओर जैसे जैसे हम आगे चले जाएंगे वैसे वैसे क्या होगा कि वो स्क्वायर कम होते जाएंगे। ओके, तो उसी को बोलते हैं नॉर्मल प्रोबे-, NormalProbabilityCurve, या तो फिर बोलते हैं NormalDistributionCurve. ओके, चलिए अब आगे देखते हैं कि उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। NormalDistributionCurve जो होता है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, तो वो बेल शेप का होता है। ओके, उसका आकार बेल आकार का होता है, सिमेट्रिक अबाउट मीन होता है, मीन मीडियन मोड इक्वल होता है, कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन होता है, never touch the X axis, area under curve is one and unimodal होता है। तो चलिए इन सबको देखते हैं पहले, फिर समझते हैं क्या कहना चाहते हैं सब। तो देखिए characteristics of NormalDistributionCurve, तो देखिए ये जो होता है वो क्या होता है, सममित। सममित का मतलब सिमेट्रिकल होता है। तो NormalProbabilityCurve यानी कि एनपीसी जो आपका होता है वो कैसा होता है, सिमेट्रिकल होता है। सिमेट्रिकल का मतलब क्या होगा कि दोनों साइड पर क्या होगा, दोनों साइड के जो हिस्से होंगे वो समान होंगे, यानी कि ये साइड राइट है, ओके, और ये साइड आपकी क्या है, लेफ्ट है। ओके, तो राइट साइड पर जितने भी उसका भाग होगा उतना ही भाग क्या होगा, लेफ्ट साइड पर होगा, यानी कि फिफ्टी परसेंट अगर यहाँ पर है तो फिफ्टी परसेंट यहाँ पर होगा, बीचों बीच में तो हमारा ये मीन आ जाएगा, है ना। तो बीचों बीच इस तरीके से ये आपको लंब हुआ होता दिखेगा। ओके, ऐसे ये लंब बनेगा। ओके, और ये जो साइड के जो हिस्से हैं इसके दोनों साइड कैसे होगी, सेम होगी, समान होगी। ओके, तो इसी को बोलते हैं सिमेट्रिकल होता है। फिर ये जो, अ, NormalCurve जो होता है वो एक बहुलकी होता है, यूनिमोडल होता है, यानी कि यहाँ पर जो मीन होता है ना, मीन, मीडियन, मीडियन और मोड। ओके, तो मीन मीडियन मोड जो होता है वो क्या होता है, बीचों बीच होता है। ओके, एक ही जगह पर होता है, एक, एक बहुलकी का मतलब एक ही जगह पर होता है। ओके, मीन मीडियन मोड क्या होता है, एक ही जगह पर बीचों बीच होता है। यानी कि यहाँ पर हम ये बता सकते हैं कि mean is equal to median, mean is equal to median is equal to क्या होगा, mode. Okay, mean is equal to median, median is equal to mode, यानी कि तीनों इक्वल होंगे। क्या होंगे, तीनों इक्वल होंगे। मीन मीडियन और मोड जो है वो एनपीसी में कैसे होंगे, इक्वल होंगे, एक ही जगह पर आएंगे। ओके, यहाँ तक क्लियर हुआ। चलिए अभी आगे देखते हैं।
अब बात करते हैं उसके आगे, तो देखिए जो NormalCurve होता है यानी कि NormalCurve होता है वो कैसा होता है, अनंत स्पर्शी होता है। अनंत स्पर्शी का मतलब क्या होता है कि ये जो हमारी ये जो लाइन आपको दिख रही ना, वो लाइन होती है आपकी एक्स एक्सिस। क्या होती है, एक्स एक्सिस। अब ये एक्स एक्सिस जो है, ओके, ये एक्स एक्सिस जो है उसको ये जो कर्व की जो लाइन है, ओके, ये जो वक्र की लाइन है ना, वो कभी भी टच नहीं करेगी, वो कभी भी क्या करेगी, टच नहीं करेगी। ओके, ये बात आपको याद रखनी, ये विशेषता आपको याद रखनी, क्योंकि कभी-कभी क्या होगा कि एग्जाम में आपको विशेषताएं दी जाएगी और आपको पूछा जाएगा कि NormalDistributionCurve की विशेषताएं कौन सी है, तो आपको ये कैरेक्टरिस्टिक्स सारे के सारे याद होने चाहिए। ओके, तो जो हमारा NormalCurve होता है वो अनंत स्पर्शी होता है, यानी कि एसिम्प्टोटिक होता है। उसका मतलब होता है कि एक्स एक्सिस पर वो जो हमारी कर्व की जो रेखा है वो कभी भी टच नहीं करेगी, वो अनंती होगी, वो टच नहीं कर पाएगी। कैसे, तो देखिए ये बीच वाला हमारा जीरो हो गया मीन, है ना, बीचों बीच वाला एरिया, फिर यहाँ पर प्लस वन हो गया, यहाँ पर प्लस टू, यहाँ पर प्लस थ्री आएगा, आगे प्लस फोर आएगा, तो ये तो बढ़ता ही जाने वाला है। यहाँ पर देखिए minus one, minus two, minus three, minus four, तो ये भी इस बार ये तरफ क्या होगा, बढ़ता ही जाएगा, तो ये अनंत स्पर्शी होता है। ओके, तो वो एक दूसरे को स्पर्श नहीं करती है। फिर देखते हैं NormalCurve जो होता है वो हमारा घंटाकार होता है, यानी कि बेल शेप में होता है। कैसे होता है, बेल आकार का होता है, ये आपको दिख रहा है ना ऐसा, तो ये क्या है, बेल आकार में है। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है कि हमारा जो NormalCurve होता है वो क्या होता है, बेल शेप में होता है। ओके, चलिए अभी आगे देखते हैं कि जो हमारा NormalCurve होता है वो सतत होता है, कंटिन्यूस होता है। कंटिन्यूस का मतलब क्या होता है कि किसी भी, जो भी अंक होता है ना उसे हम क्या करते हैं, छोटे से छोटी इकाई में भी लिख सकते हैं। जैसे कि पाँच पॉइंट दो हो गया आपका, तीन पॉइंट एक हो गया, जिसको हम पॉइंट में भी उसे आंसर लिख सकते हैं। ओके, जिसे हम पॉइंट में भी लिख सकते हैं उसी को हम बोलते हैं कंटिन्यूस। तो ये जो हमारा NormalCurve होता है वो क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। ओके, कंटिन्यू होता है कि उसे छोटे से छोटे इकाई में भी बताया जा सकता है। चलिए उसके बाद देखते हैं यहाँ पर उसकी एक और कैरेक्टरिस्टिक देख लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि एक और बात यहाँ पर बताना रह गई, चलिए बता लेती हूँ। ओके, ठीक है, यहाँ पर कभी-कभी आपको यह भी दिया होगा इन्फिट इन्फिनिटी, ओके, इन्फिनिटी की बात होती, इन्फिनिटी। ओके, तो यहाँ पर ये जो होता है वो इन्फिनिटी होता है। इन्फिनिटी का साइन जो होता है वो ऐसा होता है, है ना, ऐसा होता है। फिर से बनाती हूँ ऐसा, तो इसे हम इस साइन को बोलते हैं इन्फिनिटी। इसका मतलब क्या होता है, इन्फिनिटी का मतलब क्या होता है, तो इन्फिनिटी का मतलब होता है कि वो अनंत तक चलता ही रहता है, उसी को हम इन्फिनिटी बोलते हैं। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए उसके बाद देखिए यहाँ पर जो एरिया होता है ना, वो एरिया आपको याद रखना है। तो NormalProbabilityCurve है या फिर NormalDistributionCurve जो है उसका जो एरिया है वो आपको याद रखना है। तो यहाँ पर बीचों बीच में आपका क्या आएगा, मीन, मीडियन, है ना, मीडियन, मोड, तो ये सारा आपका क्या आ जाएगा, बीचों बीच में आ जाएगा। ओके, ये आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए, ओके, मैं इसे यहाँ पर लिख देती हूँ mean, okay, median, median, mode. Okay, अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, ये बीचों बीच हमारा जीरो आ गया है ना। अब जीरो से लेकर प्लस वन सिग्मा, सिग्मा बोलते हैं ना, कि सिग्मा स्क्वायर जो होता है ना उसे ये बोलते हैं। तो हमारा जो जीरो से लेकर प्लस वन सिग्मा स्क्वायर होता है, ये एरिया होता है स्टैंडर्ड डिवीजन का, तो वो कितना होता है, thirty four point thirteen percent. Okay, तो ये याद रखना है, ये वाला जीरो से प्लस वन का। फिर प्लस वन से प्लस टू का जो एरिया होगा वो कितना होगा, thirteen point fifty nine percent होगा, thirteen point fifty nine percent होगा। फिर यहाँ पर ये देखिए तीसरा वाला आपका हिस्सा है जो प्लस टू से लेकर प्लस थ्री का एरिया है वो कितना होगा, टू पॉइंट फिफ्टीन होगा। ओके, उसके बाद का प्लस थ्री से लेकर प्लस फोर का जो एरिया होगा वो कितना होगा, जीरो पॉइंट ट्वेल्व परसेंट होगा। तो ये चार आपको याद रखने हैं। ओके, उसे याद रखोगे तो इस पार इस साइड का तो आपको याद रखने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि एनपीसी में क्या होगा, ये जो हिस्सा होता है जिसका जिस इसका जो भी मान होता है वही भाग ये इस साइड भी होता है, यानी कि लेफ्ट राइट साइड पर जितना होगा उतना ही लेफ्ट साइड पर होगा, या तो फिर लेफ्ट साइड पर जितना होगा उतना ही राइट साइड पर होगा, है ना। दोनों हिस्से कैसे होते हैं, बराबर बराबर के होते हैं। तो यहाँ पर देखिए जीरो से प्लस का प्लस वन का कितना आया, thirty four point thirteen, plus one से प्लस टू आपका आ गया कितना, थर्टीन पॉइंट फिफ्टी नाइन। उसके बाद प्लस टू से प्लस थ्री का कितना आया, टू पॉइंट फिफ्टीन परसेंट, और प्लस थ्री से प्लस फोर का कितना आया, zero point twelve percent. Okay, अब देखिए आपको ये एरिया अगर पूछा जाता है कि प्लस वन से लेकर सॉरी माइनस वन से लेकर प्लस वन तक का एरिया कितना होता है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, thirty four point thirteen percent plus thirty four point thirteen करना पड़ेगा ना। तो इन दोनों को आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा। ये पूरे का पूरा एरिया जो है उसे आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा। तो कितना आएगा, sixty eight point twenty seven. तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं minus one sigma two plus one sigma, तो इसका एरिया कितना रहेगा आपका sixty eight point twenty six percent. Okay, उसके बाद देखिए तो minus two sigma two plus two sigma का जो एरिया होगा वो कितना होगा आपका, तो ninety five point forty four percent होगा। उसके बाद देखिए minus three sigma two plus three sigma तक का जो एरिया होगा वो कितना होगा, तो वो होगा आपका ninety nine point seventy three percent. Okay, और उसके बाद देखिए minus four sigma two plus four sigma. Okay, तो इसका जो एरिया होगा वो कितना होगा आपका ninety nine point ninety seven percent. Okay, तो इस तरीके से आपका ये पूरा का पूरा एनपीसी का जो एरिया होता है वो आपको याद रखना है। ओके, और ये भी आपको याद रखना है कि zero zero two plus one का जो होता है, okay, zero two plus one sigma तक का जो एरिया होता है वो कितना होता है, तो thirty four point thirteen percent होता है, है ना। या, या तो आप थर्टी फोर परसेंट भी याद रख सकते हो। ओके, ओवर में मैं लिख देती हूँ थर्टी फोर परसेंट। उसके बाद देखिए कि बात करते हैं plus one two plus, plus two sigma का जो एरिया होगा वो कितना होगा आपका, तो thirty point thirteen point fifty nine percent, यानी कि या तो आप ये भी बोल सकते हैं फोर्टी फोर्टीन परसेंट। ओके, चौदह परसेंट। उसके बाद देखिए प्लस टू सिग्मा, यहाँ पर सिग्मा कीजिएगा, okay, plus two sigma two my plus three sigma, तो इसका एरिया कितना होगा, तो टू पॉइंट फिफ्टीन परसेंट इसे हम लिख सकेंगे टू परसेंट, है ना। उसके बाद देखिए कि plus three sigma two plus four sigma, तो उनके बीच का जो एरिया होगा वो क्या होगा, जीरो पॉइंट ट्वेल्व परसेंट होगा, है ना। तो उसे हम ए, या तो हम उसे वन परसेंट भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको zero point one percent, okay, zero point one percent लिखेंगे। तो इस तरीके से आप इसे लिख सकते हो। ओके, तो ये आपको सारा का सारा याद रखना है, इस, इस वे में याद रखना है, कुछ भी करके आपको याद रखना है। सिर्फ ये चार आपको याद रखना है, सिर्फ चार। ओके, ये चार अगर याद रह गए तो बाकी के तो आप खुद से बना पाओगे ना, प्लस कर करके, है ना। तो ये आपको याद रखना। ओके, तो ये आपका था NormalDistributionCurve. उसके बाद देखते हैं, तो यहाँ पर एक और भी स्लाइड मैंने ले ली है कि जो आपके फ्यूचर में शायद अगर काम में आ जाए। ओके, तो देखिए NormalDistributionCurve का जो फॉर्मूला होता है ना ढूंढने का, तो वो ये होता है कि y is equal to capital N upon under root sigma two pi into E minus x two upon two sigma two. Okay, तो यहाँ पर देखिए इन सभी का मतलब क्या होता है, तो सबसे पहले y का मतलब देखते हैं। तो y का मतलब क्या होता है कि हमारी जो x axis थी ना, x axis पर जो भी हमारे जो NormalCurve था उसकी जो ऊंचाई बन रही थी ना, उसी ऊंचाई की जो आवृत्ति थी उसी ऊंचाई को हम क्या कहते हैं, वाई। ओके, फिर यहाँ पर कैपिटल एन, तो कैपिटल एन किसे कहेंगे, जो भी स्क्वायर प्राप्त हुए ना उसकी संख्या को बोलेंगे कैपिटल एन। ओके, उसके बाद देखिए कि यहाँ पर स्टैंडर्ड डिवाइजन जिसे हम सिग्मा कहते हैं, तो ये जो स्टैंडर्ड डिवाइजन है तो वो क्या होता है कि हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसका ये स्टैंडर्ड डिवाइजन होगा। ओके, उसके बाद देखते हैं पाई, तो पाई की तो कीमत यहाँ पर फिक्स होती है, है ना, आप लोगों ने पढ़ा होगा तीन पॉइंट चौदह, ये उसकी फिक्स होती है। ओके, उसके बाद ई की बात करें तो ई भी, ई की भी जो कीमत होगी वो भी क्या होगी, फिक्स होगी, यानी कि टू पॉइंट सेवेंटी वन होगी। उसके बाद एक्स की बात करें तो एक्स की क्या मतलब होता है कि जो हमारी आधार रेखा यानी कि एक्स एक्सिस जो है उस पर जो माध्य मिला है ना मीन, तो उसका जो विचलन के जो प्राप्तांक अभिव्यक्त होते हैं उसी प्राप्तांक को हम बोलते हैं एक्स। ओके, तो यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखिए अभी के समय में ये फार्मूला लगाया नहीं जाता है, लेकिन टेबल से ही आपको वैल्यू मिल जाती है। ओके, जो टेबल दिया होता है ना स्टेटिस्टिक्स की बुक के पीछे और टेबल दिए होते हैं सारे स्क्वायर के, टी टी स्क्वायर के या फिर जेड स्क्वायर के, तो उसी के आधार पर आपको क्या है वैल्यू मिल जाती है। ओके, तो यहाँ पर ये फार्मूला तो सिर्फ आपको बताया, शायद आपके फ्यूचर में आपको काम आ जाए। ओके, तो ये थोड़ी सी बातें थी जो आपको बतानी ज़रूरी लगी, इसीलिए इस वीडियो को बनाया हुआ था। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिएगा। और आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Video को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you so much.